सब्सक्राइब कीज़े प्रियास लवली कीचन को और बेल आइकोन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी ज़े रेस्टोन सब्सक्राइब करने वाली हूँ और है कडाई मुश्रूम कडाई मुश्रूम खाने के रहे बहुत ही टेस्टी और क्रीमी है आप इस एसीप 10-15 मिनत में बना सकते हो ज़े आप इस रेसिपी को ट्राइ कीजे आई होप आपको पसंताई की अगर हमीशे की तरह मेरे आज की रेसिपी आपको अच्छे लगी पसंताई तो लाइक और शेक कदीशे तो छेले देखते हैं कड़ाई मश्रूम बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की आवशकता होगी कड़ाई मश्रूम बनाने के लिए इधर मैंने 200 ग्राम कप मश्रूम्स ले है मश्रूम को इसी तरह से 4 तुकडों में कट किया है एक कटिवी सिम्ला मिर्च, सिम्ला मिर्च को इसी तरह से चोकन में कट किया है, थोड़ा पैंच कटा हुआ, पैंच को भी सेम उसी तरह से ही कट किया है, एक कटा हुआ टमाटर, एक कटा हुआ पैंच, एक पैंच हमें ग्रेवी बनाने के लिए चाहिए, एक चमच अधरक और मिश पाउडर, आधा चमच गरम मसाला, टेस्ट के लिए नमक, एक चमच कसुरी मेथी, एक बड़ा चमच फ्रेश क्रीम, आपको ज्यादा क्रीमी बनाना है तो फ्रेश क्रीम यूज कीजे, दो बड़े चमच काजू की पेस्ट, 20 से 25 काजू को अच्छी दर से मैंने पॉल कर करेंगे, इस पाउल में मैने मश्रूम जाले हैं, अब हम इसमें डालेंगे एक से दो चमच मैदा, और मैदा से मश्रूम को अच्छी दर से रफ करेंगे, ताकि मश्रूम हमें अच्छी दर से साफ करना है, मैदा से मश्रूम अच्छी दर से साफ हो जाते हैं, आप मैदा ड छोर भी डाल सकते हो, घू काहता भी डाल सकते हो, पानी डालके इसे अच्छी दरह से wash करेंगे, दिखो कितने अच्छी दरह से mushroom clean हो चुके हैं, पूरा पानी हम फेक के देंगे और फिर से एक बार इसे wash करेंगे, मश्रूम को मैंने अच्छी दरह से दो के लिया है, पैन के उ चमज बटर डालेंगे और एक चोटा चमज तेल जिरा डालेंगे जिरा तड़ तड़ने लगा है अब हम इसमें डालेंगे आदर रख और लसन की पेस्ट कटा हुआ पैंच और इन दोनों को आच्छी दरत से मध्य माच पे पैंच को हलका सा गोल्डन व्राउन होने तक भून पैंच पून के तयार है इसमें टमेटो डालेंगे और अच्छी दरत से मीक्स करेंगे थोड़ा नमक डाल देते हैं क्यूंकि नमक डालने से टमाटर चल्दी से पग जाते हैं मीक्स करेंगे अब हम पैंच के उपा डखकन रखे बिलकुल धीमी आंग पर दो मिनट पकाएं तो दो मिनट में टमाटर अच्छी तरह से पग गए है गल चुके है एक बार स्पून के मदद से अच्छी तरह से मीक्स करके इसी तरह से स्मैश करेंगे ताकि टमेटो की अच्छी तरह से पैस्ट बन सके पैस्ट पक्के तयार है इसमें काजू की पैस्ट टालेंगे और अ आप इसे बना सकते हो, अब हम इसमें डालेंगे मसाले, हल्दी, दनिया वजीरा पौडर, काली मीश पौडर, लाल मीश पौडर, पुड़ी कसूरी मेथी, अब हम इसे अच्छे तरह से मीक्स करके, लो टू मिडियाम फ्लेम पे इसमें से तेल अलग होने तक फूनेंगे, तो अब हमेंगे एक चमह, और फिर से मिक्स करके, एक मिनट पकाएंगे, कटिवी शिम्मिल गरम मसला, इसे मिक्स कर लेते हैं, कड़ाई मश्रूम बनाने के लिए हम बिल्कुल ही पानी का यूज नहीं करेंगे, मश्रूम डालेंगे और आच्छी तरह से मिलाएंगे, और सेम इसी तरह से ही इसे एक मिनट पकाएंगे, कटा हुआ राधनिया डालेंगे और मिक्स करेंगे, अब हम पैन के उपर धक्कन रखके बिल्कुल धीमी आँग पे दो मिनट पकाएंगे, इस पे पानी डालने की जोड़त नहीं है, मश्रूम खुद का पानी छोड़ देता है, तो उसमें ही इस सबसे आच्छी तरह से बन जाती है, देखो मश्रूम ने कितनी आच्छी तरह से पानी छोड़ दिया है और अलकेशे मश्रूम पक चुके है, अब हम पीर से पान के उपर धक्कन रखके दिम्यांग पे फीर से पांच मिनट पकाएंगे, जक्कन निकालेंगे, माउप होती आच्छी तरह से एकड़ाई मश्रूम बन के तयार है, और भी थोड़ा पतला दिख रहा है तो इसे में फीर से मध्यांग आच पे दो मिनट पकाऊंगी, ताकि एकड़ी थोड़ी हलकी सी गाड़ी हो सके, तो इसी तरह से कड़ाई मश्रूम बन के तयार है, इसे मैंने दो मिनट मध्यां आच पे पकाया है, कड़ाई मश्रूम को एक सर्फिंग प्लेट में सर्व करेंगे, देखो दिखने में कितनी अच्छी तरह से दिखता है और खाने के लिए तब भूधी टेस्टी जलिसेस रेसिपी है, अभूधी क्रीमी है, कड़ाई मश्रूम आप काउंसी भी रोटी नान चपा दिये और आइस के साथ खा सकते हो, तो चलो आप इस रेसिपी को ट्राइ कीचे, आई होब आपको पसंद आएगी, तो फैंस आपकी जब इसी तरह से इगर पे ही रेस्टरन स्टाइल कड़ाई मश्रूम बनाएए खाये और आपके नवह शेर कीचे, अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो लाइक और शेयर करना मद खुले, तो चलिए फिरा मिलते हैं इसी ही नए रेसिपी के साथ तब तर के लिए कुछ बाए, Have a nice day.